फिरोजाबाद जमीनी विवाद के चलते रिटायर्ड उद्यान निरीक शक को ट्रेक्टर चड़ा कर मौत के घाट उतार देने के मामले में पुलिस ने एक आरोपी को मुठभेड के दौरान किया गिरफतार इंद्रपाल नाम के आरोपी की पुलिस मुठभेड में हुई गिर आरोपी का जिला अस्पताल में चल रहा है उक चार पांच दिन से फरार चल रहे आरोपी की आज खबर चलने के बाद पुलिस ने की गिरफतारी फिरोजाबाद से देखिए हमारे समवाद दाता राहुल उपादियर की खास रिपोर्ट पूस्ताच पर उसने अपना नाम इंदरपाल बताया जो गढ़ी कल्यान का था मैं बताना चाहूंगा कि जो तीन अक्टूबर को घटना घटित हुई थी उसका यह मुख अव्यूक्थ था और यही ट्रेक्टर चला रहा था इसी के दौरा जो टक्कर मारी गई थी उसके ब बढ़ानी करवाई करा जा रही है किसा